दोस्तों, पिछली वीडियो में हम लोगों ने जाना कि परमात्मा कौन है, यानी हमने परमात्मा के बारे में छोटी छोटी बातें जानी, जो सबको जाननी भी चाहिए। अगर किसी दर्शक ने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो इस वीडियो को देखने के बाद उसे भी देख लीजिएगा। और हाँ, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ईश्वर क्या है, ईश्वर कहाँ है, ईश्वर क्या करते हैं, हम ईश्वर को कैसे पा सकते हैं और भी बहुत कुछ। तो दर्शकों, वीडियो को अंत तक देखना और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ईश्वर क्या है? ईश्वर शुद्ध प्रकाश स्वरूप है, लेकिन वह प्रकाश नहीं है। ईश्वर केवल एक है, उसके जैसा कोई दूसरा नहीं है। क्लेश, कर्म, विपाक और आशय इन चारों से अपरा अष्ट संबंधित नहीं है। वही पुरुष विशेष ईश्वर है, अर्थात जो बंधन में है और जो मुक्त हो गया है वही ईश्वर नहीं है। बल्कि ईश्वर ना कभी बंधन में था, ना है और ना रहेगा। ईश्वर निराकार, निर्विकार और निर्विकल्प है। उसकी कोई मूर्ति नहीं बनाई जा सकती। ईश्वर अजन्मा है, जिन्होंने जन्म लिया है और जो मृत्यु को प्राप्त हो गए हैं या फिर अजर अमर हो गए हैं, वे सभी ईश्वर नहीं है। ईश्वर दयालु, प्रेम पूर्ण और जगत का रखवाला है, वह सच्चिदानंद है, अर्थात सच्चित और आनंद स्वरूप है। सत का अर्थ है सनातन, शाश्वत, जिसका कोई प्रारंभ नहीं और अंत भी नहीं, ना बदलने वाला और ना समाप्त होने वाला। चित का अर्थ है चेतना, विचारणा, मन और बुद्धि आदि चेतना से ही संसार का उद्भव हुआ है। तीसरा, इस संसार का सबसे बड़ा आकर्षण आनंद है। संसार की उत्पत्ति आनंद के लिए ही हुई है। शुद्ध आनंद की अनुभूति होना दुर्लभ है। वह परब्रह्म ईश्वर एकात्म भाव से और एक मन से तीव्र गति वाले हैं। वे सबके आदि प्रारंभ तथा सबके जानने वाले हैं। इन परमात्मा को देवगण भी नहीं जान सके। वे अन्य गतिवान को स्वयं स्थिर रखते हुए भी अतिक्रमण करते हैं। उनकी शक्ति से ही वायु, जल वर्षण आदि क्रियाएं होती हैं। वे चलते हैं, स्थिर भी हैं। वे दूर से दूर और निकट से निकट हैं। ईश्वर क्या करते हैं? ईश्वर का कोई संदेशवाहक नहीं। संदेशवाहक देवी और प्राप्त कर देवताओं के होते हैं। अर्थिया ने ईश्वर के वचनों को सुना और उसकी स्तुति की, जिसे वेद कहा गया। वे ईश्वरीय वचन है जिनमें आदेश, संदेश या आज्ञा नहीं है। ब्रह्म या ईश्वर ना न्याय करता है और ना अन्याय करता है, लेकिन जो उसका ध्यान करते हैं उनके साथ कभी अन्याय नहीं होता। ईश्वर किसी को भयभीत करने वाला और ना ही प्रेम करने वाला है। जो उससे प्रेम करते हैं ये स्वतः ही उसके सानिध्य में होकर सुरक्षित हो जाते हैं।
जो उससे भयभीत रहते हैं वे अपने पापों के कारण ही भयभीत रहते हैं। ईश्वर न आज्ञा देने वाला है और न ही उपदेश देने वाला। उपदेश और आज्ञा देने वाले ईश्वर या सत्य के मार्ग पर नहीं है। कौन ईश्वर नहीं है? ब्रह्मा ही सत्य है, जो ना तो पुरुष है ना ही स्त्री। वह सिर्फ ब्रह्मा है। ईश्वर ना तो भगवान है, ना देवी है, ना देवता और ना ही ब्रह्मा, विष्णु और महेश। ईश्वर पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश भी नहीं। ईश्वर कहाँ है? ईश्वर वह है जो समय और स्थान से प्रभावित नहीं होता है। ईश्वर ना धरती पर है और ना आकाश में, लेकिन वह सर्वत्र होकर भी अकेला है। सृष्टि से पहले भी वही था और सृष्टि के बाद भी वही एकमात्र होगा। ईश्वर सभी की आत्मा में है और सभी की आत्मा ही ईश्वर है, लेकिन वह कभी किसी को महसूस नहीं होता। उसके लिए आत्मावान होना जरूरी है। वह दूर से दूर और पास से भी पास है। परमात्मा सर्वव्यापक है, लेकिन माया के आवरण से परमात्मा की प्रतीत नहीं होती। जो भूत भविष्य और सब में व्यापक है, जो दिव्य लोक का भी अधिष्ठाता है, उस ब्रह्म परमेश्वर को प्रणाम है। आर्ग वेद सृष्टि और ईश्वर का संबंध क्या है? ईश्वर ना सृष्टि रचयिता है और ना सृष्टि का रखवाला। उसके होने से ही सृष्टि हुई और उसके होने से ही सूर्य, तारे, पृथ्वी तथा दूसरे ग्रह नक्षत्र काबू में रहते हैं। उनके काबू में रहने से ही प्राणियों का अस्तित्व विद्यमान है, तो वह ऐसा होने पर भी ऐसा नहीं है। अर्थात उसकी उपस्थिति से ही सब कुछ है। जड़ से बढ़कर प्राण है, प्राण से बढ़कर मन, मन से बढ़कर बुद्धि है और बुद्धि से बढ़कर विवेक, विवेक से बढ़कर चेतना है और चेतना से बढ़कर आत्मा। आत्मा ही सभी को धारण करने वाली है और इस आत्मा को धारण करने वाला परमात्मा है। धरती से बढ़कर जल है, जल से बढ़कर अग्नि, अग्नि से कर वायु है और वायु से बढ़कर आकाश, आकाश से बढ़कर महत है और महत से बढ़कर आत्मा, आत्मा से बढ़कर वह एकमात्र परमात्मा ही सभी को धारण करने वाला है। उस ब्रह्म से प्रकट यह संपूर्ण विश्व है जो उसी प्राण रूप में गतिमान है। उद्यत वज्र के समान विकराल शक्ति ब्रह्म को जो मानते हैं अमृतत्व को प्राप्त होते हैं। इसी ब्रह्म के भय से अग्नि व सूर्य तपते हैं और इसी ब्रह्म के भय से इंद्र, वायु और यमराज अपने अपने कामों में लगे रहते हैं। शरीर के नष्ट होने से पहले ही यदि उस ब्रह्म का बोध प्राप्त कर लिया तो ठीक है, अन्यथा अनेक युगों तक विभिन्न योनियों में पड़ना होता है। तैत्तिरीयोपनिषद में लिखा है। चौथी आत्मा और ईश्वर का संबंध क्या है? यह आत्मा ही ब्रह्म है। ब्रह्म स्वरूप होने और ब्रह्म में से ही प्रस्फुटित होने के कारण आत्मा को भी ब्रह्म ईश्वर तुल्य माना गया है।
संसार प्राकृतिक शक्तियों का खेल है और प्राकृतिक शक्तियां चित्त शक्तियों का खेल है और चित्त की शक्तियां आत्मा का खेल है और आत्माएं ईश्वर के होने से ही विद्यमान है। ईश्वर को कैसे जान सकते हैं? स्वयं को जानने वाला ही ईश्वर को जान सकता है। ईश्वर तक पहुंचने के दो ही रास्ते हैं, शरणागति और ध्यान। ये दो मार्ग अभ्यास और जागृति से हासिल किए जा सकते हैं। अहम ब्रह्मास्मि अर्थात मैं ही ब्रह्म हूँ, तत्वस्मि अर्थात तू ही ब्रह्म है, और एकमेव ब्रह्म सत्य अर्थात वह ब्रह्म ही सत्य है। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद और आगे ऐसे ही जानकारी की वीडियो आती रहेगी, आप हमारे साथ जुड़े। धन्यवाद।